तो आज मैं आपके लिए एक ऐसी चीज लेकर आई हूँ जो आपके पूरे विंटर सीजन काम आने वाली है आज मैं आपको लिबाम बना कर दिखाऊंगी जो नैचुरल तरीके से हम बनाएंगे जो आपके लिफ्स को हाइडरेटीड रखने में बहुत काम आने वाला है बहु हो जाएगी आपके लिफ्स हाइडरेटी रहेंगे बहुत अच्छा आपको इसका रिजल्ट मिलेगा इसली आप इसे बना सकते हैं कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है आप इसको बच्चों के लिफ्स पर भी लगा सकते हैं क्योंकि हम इसे जो बनाएंगे नैचुरल इंग आपको मिलती रहेगी तो चलिए गाइज अब देख लेते हैं किस तरह से बनाना है तो गाइज इस लिफ्स को बनाने के लिए हमें रोस पेटल्स की यानि के जो गुलाब का फूल होता है उसकी पंकड़ियों की ज़रत होगी तो यहां हम थोड़ी सी यह रोस पेटल्स ले बहुत अच्छी होती है हमारे ले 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 लेंगे आपको इजी ली मिल जाएंगे आपके घर में प्लांट आप उसकी और कलर में भी आप ले सकते हैं यहां यह मैने पिंक कलर के लिए इसके बार जो हमारा सेकिन इंग्रीडियेंट है सिफ एक ही चीज हमें मिलानी है जैसा क है कि मैंने आपको बस नहीं में आपको बताया था तो वह है कोकोनट औरं आप कोकोनट एई की जगा अबंडे यूज सकते हैं या फिर आप अलिव औल भी यूज कर सकते हैFE कि अब हमें क्या करना है जैने अच्छे से किर लेना है विंटर सीजन में coconut oil बहुत अच्छा रहता है हमारे lips के लिए बिल्कुल भी dryness नहीं होती इसे use करने से हमारी skin के लिए भी बहुत जाद अच्छा होता है इन्हें हमें अच्छे से crush कर लेना है तो guys हमें इन्हें अच्छे से crush करना है थोड़ा सा time लगता है पर यह हो जाएगा अब हमें क्या करना है एक बड़े वरतन में हम पानी ले लेंगे और उसके बाद एक पैन में हम rose petals ले लेंगे और इन्हें अच्छे से हम पका लेंगे यह हमें 10 मिनट तक पकानी है यह मैं इस वज़े कर रही हूँ जो हमारे rose petals का juice है उसमें यह oil अच्छे से mix हो जाए तो एक चमच हमने पहले लिया था अब हम 2 tea spoon और इसमें add कर देंगे coconut oil की आप कोई और सा oil भी ले सकते हैं यह मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ तो यहां मैं यह coconut oil ही ले रही हूँ हमारे skin को lighten भी करता है और hydrate भी करता है lips की pigmentation को भी दूर करता है इन्हें हम 10 मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे यह हमें double boiler method से ही पकाना है direct heat नहीं करना है वरना तो हमारा lip balm बिल्कुल खराब हो जाएगा तो इसी तरह हमें double boiler method से ही इसे पकाना है तो एक बात का आपको ज़रूर धियान रखना है कि जो हमने rose petals ली है वो गीली नहीं होने चाहिए बिल्कुल भी उनमें पानी नहीं होना चाहिए क्यूंकि अगर पानी होगा तो हमारा lip balm नहीं बनेगा तो गाइस हमारे 10 minutes complete हो गए है तो हमारा ये अच्छे से पक चुका है अब हम इसे उतार लेंगे तो गाइस हमारा ये बनकर ready हो गया है अब हम इस trainer की health से इसे चाहन लेंगे तो हमें इसे strain कर देना है तो हमें इसे strain कर देना है हुआ है अब हमें क्या करना है नहीं है अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसके बाद हमें आपके पास कोई भी खाली container हो तो आप उसमें इसे store कर सकते हैं तो guys हमारा ये बन गया है अब हमी क्या करना है इसे फ्रिज में एक गंटे के लिए हमें रखना है तो इसे हम फ्रिज में रख देंगे एक गंटे के लिए guys this is the final look you can see this कितना प्यारा कलर इसका आया है बिल्कुल light pink कलर है बहुत अच्छा लगेगा ये हमारे lips पर लगाकर अगर आप थोड़ा सा dark कलर चाहते हैं तो आप जादा amount में rose petals ले सकते हैं और थोड़ा dark कलर में लीजे तो उससे dark कलर आएगा ये कलर भी बहुत प्यारा है बहुत अच्छा आपको इसका result मिलेगा आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर लग रहा है अब मैं आपको गाइस इसे लगा कर दिखाती हूं कि इसको लगाने के बाद कैसा कलर आता है हमारा lip balm बनकर ready हो गया है और मैंने अपने lips पर कुछ भी नहीं लगाया हुआ है अब मैं आपको ये लगा कर दिखा रही हूं आप देख सकते हैं कितना प्यारा इसका light pink कलर आया है आप इसे daily use कर सकते हैं कोई भी side effect नहीं है natural ingredients है रोज बहुत अच्छा होता है हमारे skin के लिए rose water आप देखते होंगे के face pack में यूज किया जाता है तो बहुत अच्छा रहेगा ये हमारे lips के लिए अगर आपके lips for pigmentation की problem है तो ये problem आपकी बिलकुल दूर हो जाएगी अगर आपके lips का color dull है dark है तो उसे ये pinkish करने में lighten करने में बहुत help करने वाला है आपकी आप बच्चों के lips पर भी इसे लगा सकते हैं पूरे winter season आप इसे लगाईए और उके साथ share करिए क्योंकि इसका result ही बहुत अच्छा है तो आप देख सकते हैं guys कितना प्यारा color इसका आया है मैंने इसे लगा लिया है आप इसे दिन में दो बार जरूर लगाईए आपको ब इफेक्ट नहीं है और बाहर के जो लिबाम आते हैं वो chemical वाले होते हैं तो घर में आप इसे बना भी सकते हैं guys अगर आप मेरे से related कुछ पुछने चाहते हैं किसी और भी problem का solution चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं इसका reply मैं आपको दे दूँगी वीडियो अच अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दीज़े साथ ही बल आइकन को प्रेस कर दीज़े जिसे मेरी और भी उसफुल से वीडियो की नॉटिफिकेशन आपको मिलती रही हम फिर मिलेंगी अच्छी सी उसफुल से वीडियो के साथ अब तक के टेकेशन से हल्दी और बबाए